दिल्ली हो या हो मध्यपदेश देश भर के लोगों में चाइनीज फूट का क्रेज देखने को मिलता है अब ऐसे में चाइनीज फूट की बात करें तो मुमोस को कैसे भूल सकते हैं लोग बड़े ही शौक से मुमोस खाते हैं लेकिन शायद मॉमोज लवर के लिए ये वीडियो बेहत हैरान करने वाला है MP के जवलपुर में मॉमोज बनाने का एक वीडियो सोशल मीडिया पर वारल हुआ जिसमें मॉमोज के आटे को पैरों से घूथते हुए दिखाया गया वीडियो के वारल होते ही कई तरह के सवाल उठने लगे हर कोई हैरान है कि आखिर मॉमोज के आटे को पैरों से क्यों गूथा जा रहा है वीडियो में देखा गया कि कैसे ये आरोपी मॉमोज के आटे को अपने पैरों से गूथ रहे हैं जिसे मुमोज की साफ सफाई और गुनवत्ता पर सवाल उठने लगे हैं। वह इस वीडियो के वाइरल होते ही अस्थानी नागरीकों ने पुलिस थाने में ग्यापन सौपा और पुलिस ने कारवाई करते हुए दो आरूपियों को गिरफतार कर लिया। गिरफतार किये गए अरूपियों के नाम राजकुमार पूरी और सचिन पूरी बताय जा रहे हैं जो राजस्थान के निवासी हैं। ये इलाके में मौमोज विशने का काम करते थे, अस्थानिय प्रशाशन का कहना है कि वे इस मामले को गंभीरता से लेते हुए उचित कदम उठाएंगे ताकि लोगों की सेहत को सुरक्षित रखा जा सके। वहीं अस्थानिय लोगों का कहना है कि इस वीडियो ने मोमोज जैसी लोगप्रिय श्ट्रीट फूट की स्वक्ष्टा को लेकर चिंता बढ़ा दी है इस घटना ने ग्रहांगों में नाराजगी पैदा कर दी है खद विभाग और अस्थानिय प्रशाशन ने आश्वस्त किया है कि वे इस मामले की जाच करेंगे और सुनिश्चित करेंगे कि भविश्य में इस तरह की घटनाएं ना हो